दोस्तों, आपको अच्छे से पता है 1 जुलाई सन 2024 से पूरे देश के अंदर नए कानून पूरी तरह से लागू हो रहे हैं। अब से पहले महिलाएं पत्नियां क्या करती थी, झूठा केस भी कर देती थी तो उनको कोई भी पनिशमेंट नहीं मिला करती थी, पर अब जरूर पनिशमेंट मिलेगी। यहाँ पे नए कानून के अंदर ये विशेष प्रावधान किया गया है, पत्नियों के ऊपर, महिलाओं के ऊपर झूठा केस करने पे 5 लाख रुपए तक का हर्जाना लग सकता है, जुर्माना लग सकता है, उनको जेल भी हो सकती है। पर ये कैसे हो सकती है, क्या प्रोसीजर है, ये पूरी जानकारी इस मामले के अनुसार मैं आपको समझाने वाला हूँ। इसलिए आपको करना क्या है, वीडियो को बिल्कुल अंत तक देखना है, तभी पूरी जानकारी समझ में आएगी, क्योंकि आप खुद समझदार हैं, आपको अच्छे से पता है। कभी भी आधे अधूरे ज्ञान से, आधे अधूरे वीडियो से जानकारी समझ में नहीं आती है, इसलिए पूरी जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक देखना है। तो आपको भी क्या करना है, वीडियो को बिल्कुल अंत तक देखना है। और ये आपका अपना चैनल है, इसको अगर आप अभी तक सब्सक्राइब नहीं करे हैं तो पहले आप इसको सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में बेल आइकन को भी दबा दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो वेलकम दोस्तों, मैं हूं आपको अपना advocate Jitendra. दोस्तों, झूठे केसों के दबाव के अंदर पीड़ित पति, पीड़ित पुरुष क्या कुछ नहीं करते थे, सब कुछ करते थे, हर एक बात उस पत्नी की माना करते थे। झूठा केस डालकर वो पत्नी महिला बोलती कि मुझे पैसा चाहिए, तो पीड़ित पति, पीड़ित पुरुष उसे पैसा भी देते, उसकी हर एक डिमांड की पूर्ति करते। वो बोलती कि मेरे नौकर बन के रहो, तो वो नौकर बन के भी रहते, जैसा वो चाहती वैसा वो सब कुछ उसके लिए करते। बहुत से पीड़ित पति पुरुष तो झूठे केसों के दबाव से, डर से आत्महत्या तक कर लिए, सुसाइड तक कर लिए, अपनी जिंदगी को दाव पे भी लगा दिए। पर अब ऐसा नहीं करना पड़ेगा। अगर पत्नी झूठा केस करती है तो पति को दबके नहीं रहना पड़ेगा, पुरुषों को दबके नहीं रहना पड़ेगा। वो महिला, वो पत्नी, उसी को पनिशमेंट मिलेगी जो झूठा केस कर रही है, उसको ये सजा मिलेगी। पर ये कैसे मिलेगी, तो इसके लिए पीड़ित पति पुरुषों को क्या करना होगा, देखो इस मामले के अनुसार मैं समझा देता हूं। दोस्तों, ये मामला इलाहाबाद यूपी का है। इलाहाबाद विश्वविद्यालय के एक वरिष्ठ प्रोफेसर के ऊपर एक महिला असिस्टेंट प्रोफेसर के द्वारा यौन उत्पीड़न और अन्य आरोपों का मामला दर्ज करवाया जाता है और वो मामला झूठा होता है। जब विश्वविद्यालय की जांच कमेटी के द्वारा दो बार जांच की जाती है तो वरिष्ठ प्रोफेसर निर्दोष करार दिए जाते हैं, निर्दोष पाए जाते हैं। इन्होंने कोई भी यौन उत्पीड़न और गलत असिस्टेंट प्रोफेसर के साथ में नहीं किया है। जब ये मामला हाईकोर्ट के सामने जाता है तो हाईकोर्ट के द्वारा साफ इस मामले के ऊपर एक कहना होता है कि असिस्टेंट प्रोफेसर के द्वारा वरिष्ठ प्रोफेसर के ऊपर इस तरीके के आरोप लगाने से इनका अपमान हुआ है, इनके प्रतिष्ठा के ऊपर दाग लगा है, इनके मान सम्मान को ठेस पहुंची है, तो इन सब की भरपाई के लिए असिस्टेंट प्रोफेसर के ऊपर 5 लाख रुपए का हर्जाना लगाया जाता है। तो यहाँ पे झूठा केस करने की ये सजा असिस्टेंट प्रोफेसर को मिलती है। दोस्तों, ये बिल्कुल लेटेस्ट मामला है, ये जानकारी आपके अच्छे से समझ में आ गई होगी। अगर आपकी पत्नी या फिर महिला आपके ऊपर कोई झूठा मुकदमा दर्ज करवाती है तो उसको आप इस तरीके से पनिशमेंट दिलवा सकते हैं। आप उसके ऊपर जुर्माना हर्जाना लगवा सकते हैं या फिर आप उसको जेल में भिजवा सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करेगा। तो नए कानून के अंदर ऐसे बहुत सारे काम होंगे जो न्याय के आधार पर होंगे।
किसी के साथ में भी अन्याय नहीं होगा। तो ये जानकारी आपके अच्छे से समझ में आ गई होगी। और भी अगर आपकी किसी भी तरीके की कोई भी कानूनी समस्या है, अधिक जानकारी के लिए स्क्रीन के ऊपर मेरे व्हाट्सअप नंबर शो हो रहे हैं, इसके ऊपर व्हाट्सअप मैसेज करके अपॉइंटमेंट बुक करवा के डायरेक्टली मेरे से कॉल के ऊपर बात कर सकते हैं। अपनी किसी भी तरीके की कोई भी कानूनी समस्या है तो उसका समाधान मेरे से जान सकते हैं। तो अभी आपको करना क्या है, वीडियो को लाइक करना है और शेयर भी करना है जो और लोगों तक ये जानकारी पहुँच सके। तो वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।